दोस्तों, अगर आपने बैंक ऑफ़ बड़ौदा में अपना नया अकाउंट ओपन किया है और आप उसका इंटरनेट बैंकिंग इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में हम आपको बिल्कुल डिटेल में बताने वाले हैं कि किस प्रकार से आपको बैंक ऑफ़ बड़ौदा का इंटरनेट बैंकिंग चालू करना होता है। इस वीडियो में बिल्कुल डिटेल में बात करेंगे यूज़र आईडी हमें किस प्रकार से प्राप्त करना है, पासवर्ड कैसे बनाना है। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। चैनल पर अगर आप पहली बार आए सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आती है तो एक लाइक कर दीजिएगा। गाइस, ये सारा प्रोसेस दिखाऊँगा मैं आपको लैपटॉप की स्क्रीन पर। अगर आप अपना इंटरनेट बैंकिंग मोबाइल की स्क्रीन पर बना रहे हैं तो आप अपने मोबाइल को डेस्कटॉप साइट में कर लीजिएगा, तो आपको बिल्कुल सारा प्रोसेस सेम दिखेगा।
दोस्तों, बैंक ऑफ़ बड़ौदा अकाउंट में इंटरनेट बैंकिंग चालू करने के लिए सबसे पहले आपको किसी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। हमने यहाँ पर गूगल को ओपन कर लिया है। इसके बाद आपको आकर के सर्च करना है B O B net banking, या फिर आप सर्च कर सकते हैं bank of Baroda net banking. इसके बाद आपको यहाँ पर पहले नंबर की वेबसाइट दिखाई देगी एक, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। आप बैंक ऑफ़ बड़ौदा की वेबसाइट पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर आप देखिएगा ऊपर साइड में आपको एक लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा B O B world internet banking India, तो आपको इस पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद आप इस प्रकार के पेज पर आ जाएंगे। अगर आपके पास यूजर आईडी और पासवर्ड है तो यहाँ से आप लॉगिन करके अपनी इंटरनेट बैंकिंग को लॉगिन कर सकते हैं। नेट बैंकिंग को इस्तेमाल करने के लिए आपके पास दो चीज़ें होनी चाहिए, नंबर एक यूजर आईडी, नंबर दो पासवर्ड। हमने अपना नया नया अकाउंट ओपन किया है तो हमारे पास ये दोनों चीज़ें नहीं हैं। अब हमारे लिए सबसे पहले यूजर आईडी को प्राप्त करना है और पासवर्ड को प्राप्त करना है। अब यूजर आईडी वैसे तो अगर आपने अपना अकाउंट ओपन किया है तो बैंक ऑफ़ बड़ौदा आपके एसएमएस के द्वारा, मोबाइल नंबर पे और मेल आईडी के द्वारा आपके मेल पर यूजर आईडी को सेंड कर देता है। लेकिन अगर आप अपनी यूजर आईडी भूल चुके हैं या फिर आपके पास यूजर आईडी नहीं है तो यहीं पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा फॉरगेट यूजर आईडी का, तो आप यहाँ पर इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर डालना होगा। अकाउंट नंबर आपको आपकी पासबुक पे या फिर बीओबी वर्ल्ड एप्लीकेशन के अंदर मिल जाएगा, तो आप अपना अकाउंट नंबर डाल देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, मोबाइल नंबर और मेल आईडी। तो आप कोई भी ऑप्शन को एक को सिलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर आप जो भी ऑप्शन सिलेक्ट करोगे उस पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी से आपको कंफर्म करना होगा। तो यहाँ पर हम मोबाइल नंबर कर लेते हैं, आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। और यहाँ पर आप जो मेल आईडी या मोबाइल नंबर डालोगे, ये मोबाइल नंबर आपके बैंक से रजिस्टर्ड होना चाहिए और मोबाइल नंबर डालने से पहले आपको अपना कंट्री कोड यानी नाइन वन लगा देना है। इसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो यूजर आईडी है वो आपके मोबाइल नंबर पर सेंड कर दिया है। तो आप अपनी मेल आईडी या मोबाइल नंबर को चेक करिएगा, आपका यूजर आईडी आपको बैंक ऑफ़ बड़ौदा की तरफ से मिल चुका होगा। अब आप गो टू लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप इस पेज पर दोबारा से आ जाएंगे। अब आपको यूजर आईडी मिल चुका है तो उस यूजर आईडी को आप यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
अब हमारे लिए इसका पासवर्ड क्रिएट करना है, क्योंकि हमारे पास पासवर्ड नहीं है तो पासवर्ड क्रिएट करने के लिए नीचे यहाँ पर आप देखिएगा सेट पासवर्ड फॉरगेट का ऑप्शन मिलेगा। सो आपको यहाँ पर एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे। नंबर एक ऑप्शन यहाँ पर रहेगा mail ID and mobile number OTP. Number दो ऑप्शन रहेगा डेबिट कार्ड का, मतलब आप अपना पासवर्ड किसके थ्रू क्रिएट करना चाहते हैं। हम इस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको नाइन वन लगा करके अपना मोबाइल नंबर डालना है, जो मोबाइल नंबर आपके बैंक के साथ लिंक है। इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आपके बैंक से जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर एक ओटीपी आएगा और एक ओटीपी आपकी मेल आईडी पर भी आएगा। तो आपको दोनों का ओटीपी यहाँ पर डाल देना है। मोबाइल नंबर वाले ऑप्शन में मोबाइल नंबर का ओटीपी और मेल आईडी वाले कॉलम में मेल आईडी का ओटीपी। अगर ओटीपी नहीं आता है तो आप दो मिनट बाद इसको यहाँ से रिसेट भी कर सकते हैं। इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपसे पूछेगा कि आप कौन सा पासवर्ड क्रिएट करना चाहते हैं, साइन ऑन पासवर्ड या ट्रांजैक्शन पासवर्ड या फिर दोनों पासवर्ड। तो हम यहाँ पर दोनों पासवर्ड रिसेट करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। आपको इस प्रकार के पेज पर लेकर के आएगा। आपको पासवर्ड सेट करने के रिगार्डिंग कुछ इंफॉर्मेशन दी गई है कि आपका जो पासवर्ड है ये आठ कैरेक्टर का होना चाहिए, उसमें आपका एक हैश, डॉलर या स्टार या प्रतिशत इस प्रकार का अक्षर होना चाहिए। तो आप ये कंफ्यूज मत होइएगा। पासवर्ड बनाने का एक डेमो हम आपको स्क्रीन पर शो कर देंगे, तो आप इस तरीके से अपना पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको दो पासवर्ड क्रिएट करने होंगे। नंबर एक यहाँ पर ऑप्शन रहेगा साइन इन पासवर्ड। इस पासवर्ड से जब भी आप अपने बैंक ऑफ़ बड़ौदा को इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन करोगे तो यही पासवर्ड लगेगा, इससे आप लॉगिन कर पाओगे। लेकिन जो ट्रांजैक्शन पासवर्ड रहेगा, इस ट्रांजैक्शन पासवर्ड से आप अपने ट्रांजैक्शन को कर पाएंगे, यानी मनी ट्रांसफर हो गया या फिर कोई लेन देन हो गया, तो उस समय आपको ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालना होगा। इसको आप सिंपल समझिएगा, जैसे हम अपना पेटीएम एप्लीकेशन ओपन करते हैं तो एक तो हमारे मोबाइल में जो पासवर्ड होता है वो हमारा साइन इन पासवर्ड होता है। लेकिन पेटीएम के अंदर जाकर के जब हम पेमेंट करते हैं यूपीआई से तो हमारे लिए यूपीआई का पासवर्ड अलग से डालना होता है। इसी प्रकार से यहाँ पर आपको दो पासवर्ड क्रिएट करने होंगे। यहाँ से आप अपना साइन इन पासवर्ड दो बार डाल देंगे, जो ऊपर डालेंगे उसी को आप यहाँ डाल देंगे और ट्रांजैक्शन पासवर्ड जो आप यहाँ बनाएंगे उसी को आप यहाँ पर डाल देंगे। लेकिन ये दोनों पासवर्ड यहाँ पर अलग अलग होने चाहिए। पासवर्ड बनाने के बाद सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर आपने अपना पासवर्ड सही बनाया होगा तो इस प्रकार से दिखा देगा पासवर्ड सेंड सक्सेसफुली। इसके बाद गो टू लॉगिन पेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब वापस से आप इस पेज पर आ जाएंगे। अब आपके पास यूजर आईडी भी आ चुका है और पासवर्ड भी आ चुका है। तो यहाँ पर आपको अपना यूजर आईडी और इस कॉलम में आपको अपना साइन इन पासवर्ड डाल देना है। इसके बाद जो कैप्चा आपको यहाँ पर दिख रहा है, इस कैप्चा को आपको इस कॉलम में भर देना है। अगर कैप्चा समझ में नहीं आता है तो यहाँ से आप इसको रिसेट कर सकते हैं या फिर आप इसको यहाँ से सुन भी सकते हैं। इसके बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको इनरोल नाउ करके एक ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पर इनरोल नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आपने अपना internet banking first time use किया है तो ये आपसे कुछ सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ पर सेट करने के लिए बोलेगा। सबसे पहले यहाँ पर पर्सनल मैसेज का ऑप्शन रहेगा, तो यहाँ पर जो भी आप पर्सनल एसएमएस डालोगे ये आपका एसएमएस होम स्क्रीन पर शो होगा जब भी आप अपना नेट बैंकिंग लॉगिन किया करेंगे। तो पर्सनल एसएमएस में सिंपल सा आप हाई लिख करके अपना नाम डाल दीजिएगा। जैसे मेरा नाम मनीष है तो मैं लिख दूंगा हाई मनीष।
इसके बाद नीचे आपको कुछ क्वेश्चन लिखे होंगे और उनका आंसर लिखना पड़ेगा। ये आपको पांच सिलेक्ट करने पड़ेंगे कम से कम, अधिकतम आप पंद्रह कर सकते हो। ये आपकी सिक्योरिटी पर्पस के लिए है, कभी आप पासवर्ड वगैरह भूल जाते हो तो इनसे आप अपना पासवर्ड प्राप्त कर सकते हो। यहाँ पर ये आपको कंपलसरी ही सिलेक्ट करने ही पड़ेंगे, तो कोई भी आप पांच सिलेक्ट कर लीजिएगा, जैसे कि आपका फेवरेट हीरो कौन सा है, आपकी फेवरेट डिश कौन, आपका फर्स्ट कॉलेज का फ्रेंड कौन सा है। तो आप यहाँ से कोई भी पांच क्वेश्चन को सिलेक्ट करिएगा और उनके आंसर आप सामने में यहाँ पर दे दीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड दोबारा से चेंज करना पड़ेगा। जो आपने पहले पासवर्ड बनाया है, ये पासवर्ड आपका एक टेम्परेरी पासवर्ड था, क्योंकि सिक्योरिटी पर्पस के लिए बैंक आपसे ये पासवर्ड दोबारा से चेंज करा रहा है। तो जो आपने अपना एग्जिस्टिंग यानी कि पहले साइन इन पासवर्ड बनाया था उसको आप यहाँ पर डालेंगे और न्यू अपना एक साइन इन पासवर्ड यहाँ पे डाल देंगे। अब आपका अब से जो भी पासवर्ड यहाँ पर आप डाल रहे हो यही पासवर्ड रहेगा। हमेशा जब भी आप अपना नेट बैंकिंग लॉगिन किया करेंगे तो आपको ये नया वाला पासवर्ड डालना होगा। तो यहाँ पर आप अपना एक नया पासवर्ड डाल दीजिएगा और नीचे भी आपको यहाँ पर अपना न्यू साइन इन पासवर्ड डाल देना है, यानी कि नीचे वाले कॉलम में आपको दोबारा से अपना एक नया साइन इन पासवर्ड सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद ट्रांजैक्शन पासवर्ड आपको डाल देना है जो आपने पहले ट्रांजैक्शन पासवर्ड बनाया था। यहाँ पर आपको अपना नया पासवर्ड सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको रजिस्टर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार से आपको दिखाएगा कि आपका पासवर्ड चेंज हो चुका है और फाइनली आपका सब कुछ काम अब कंप्लीट हो चुका है। आपको लॉगआउट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ से आप फाइनली लॉगआउट हो जाओगे। अब आप गो टू लॉगिन वाले पेज पे क्लिक करिएगा। अब यहाँ से आप अपने बैंक ऑफ बड़ौदा के नेट बैंकिंग को लॉगिन कर सकते हैं। पर आप अपना यूजर आईडी डालिएगा, लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। इसके बाद अपने कंट्री कोड के साथ मोबाइल नंबर डालिएगा, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को डाल करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। इसके बाद जो आपने दोबारा से साइन इन पासवर्ड बनाया है उसको यहाँ पर आप डालिएगा। कैप्चा आपको जो दिख रहा है इसको आप यहाँ पर डालिएगा और लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। आप फाइनली बैंक ऑफ बड़ौदा की नेट बैंकिंग में लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पर आपका नाम दिखाई देगा, आपको बहुत सारी सर्विस इसके अंदर आपको मिल जाएगी। यहाँ पर अकाउंट की इंफॉर्मेशन रहेगी, आप अकाउंट के बारे में जान सकते हैं, अपना बैलेंस कितना है, स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं, मनी ट्रांसफर कर सकते हैं, यहाँ से बिल पेमेंट रिचार्ज हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया, सर्विस हो गया, बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर रहेंगे, आप इनका लाभ ले सकते हैं। इस प्रकार से आप घर बैठे बैठे बिना ब्रांच जाए बैंक ऑफ बड़ौदा की नेट बैंकिंग को चालू कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक करके जाना। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।